बैंक या पोस्ट ऑफिस में एफडी यानी Fix deposit पर टैक्स से बचने के लिए 15G फॉर्म की 2022 में last date कितनी है और फॉर्म जमा करने के क्या क्या नियम है, जानेंगे इस वीडियो में। साथ ही जानेंगे कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे जमा कर सकते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखें। अगर आपकी किसी बैंक में एक या अधिक Fix deposit है और उनका पूरे वर्ष का चालीस हजार से अधिक ब्याज बनता है और आपने form 15g जमा नहीं किया तो ब्याज से TDS काट लिया जाता है। इससे बचने के लिए हर वर्ष आपको form 15g भरना चाहिए, लेकिन उसकी कुछ शर्तें हैं जो जानना बेहद ज़रूरी है। वीडियो को बीच में बंद न करें और ध्यान से नियम समझें। पहले बात करते हैं form 15g की। अगर आपकी आयु 60 वर्ष से कम है और आपकी कराई गई एफडी पर जो ब्याज मिलता है वो चालीस हजार रुपये से अधिक है एक वर्ष में, तो ब्याज में से 10% TDS काट लिया जाता है। इससे बचने के लिए एफडी कराते समय और हर वर्ष form 15g भरना चाहिए। इससे मेच्योरिटी पर आपका TDS नहीं कटेगा। अब यदि एक ही बैंक में दो या अधिक एफडी है तो सभी को मिलाकर जो ब्याज बनता है वो भी यदि चालीस हजार रुपये से अधिक होता है तो भी ब्याज में से 10% TDS काट लिया जाता है। अतः आपकी एफडी के ब्याज पर कोई TDS ना काटा जाए, इसके लिए आपको form 15g भरना चाहिए। या आप ब्रांच में जाकर जमा कर सकते हैं या आप ऑनलाइन भी भर सकते हैं। इसी तरह जिनकी आयु 60 साल से अधिक है अर्थात सीनियर सिटीजन है, उनको अपनी एफडी पर TDS से बचने के लिए form 15H भरना पड़ता है। 15H की लिमिट पचास हजार रुपये से शुरू होती है, अर्थात आपकी एफडी पर सालाना ब्याज पचास हजार से ऊपर बन रहा है तो आपकी एफडी के ब्याज पर कोई TDS न काटा जाए, इसके लिए आप form 15h form भर सकते हो। ध्यान रहे कि आप टैक्स लाइबिलिटी में नहीं आते हो, यानी एफडी के ब्याज के अलावा आपकी यदि कोई आय है वो टैक्स लिमिट से ऊपर नहीं हो, तभी आपको फॉर्म भरना होता है। यदि कोई व्यक्ति जिनकी इनकम टैक्सेबल है तब भी वो जानबूझकर form 15H जमा करा देते हैं तो वो इनकम टैक्स विभाग के अनुसार नियम के विरुद्ध माना जाता है। उस केस में आपको इनकम टैक्स फाइल करना चाहिए। यदि एफडी के ब्याज पर TDS कटा है तो आप रिफंड भी ले सकते हो। form 15g या form 15h सिर्फ बैंक ही नहीं बल्कि पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट से मिलने वाले ब्याज पर भी लागू है। नियम वही है। आजकल आप बैंकों में यह form online भी भर सकते हैं। ऑनलाइन सुविधा का लाभ उठाने के लिए आपके पास इंटरनेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग होना अनिवार्य है। उसमें लॉग इन करके आप 15H या 15G का ऑप्शन खोलकर ऑनलाइन भर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए वीडियो लिंक से भी आप पूरा प्रोसेस समझ सकते हैं। फॉर्म जमा अप्रैल मई में ही कर देना चाहिए। यदि जमा नहीं किया तो ध्यान रखें 30 जून तक तिमाही ब्याज मिलने से पहले फॉर्म जरूर जमा करें। इस जानकारी को जितना हो सके अधिक से अधिक शेयर करें। इसी तरह की अपडेट के लिए जुड़े रहे digital banking India YouTube channel से। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।